दोस्तों, आप देख रहे हैं BABA DARSHAN NEWS। BABA DARSHAN NEWS से मैं इनामुल्ला खान। किसान आंदोलन कर रहे हैं अपने हक के लिए। केंद्र सरकार से जो उनको चाहिए उस पर चार राउंड की बैठक हो चुकी है केंद्र सरकार और किसानों के बीच में। यहाँ किसान के नेता हैं डॉक्टर कमलेश, काफ़ी मेहनत करते हैं और लगातार किसानों के हक की बात करते हैं। उन्हीं से जानना चाहते हैं कि जो आज चल रहा है बॉर्डर पर दिल्ली जाने के लिए किसान जो हैं व्याकुल हैं और केंद्र सरकार उसमें एक कैजुअलिटी भी हो गई, कितने लोग घायल हुए हैं, प्रशासन भी घायल हो रहे हैं, उसमें आप अपनी राय दीजिए और बिहार के लोग भी इसमें शामिल हों, इसका एक।
सबसे पहले मैं आप BABA DARSHAN NEWS को और आपको तहे दिल से नमस्कार और प्रणाम और आदाब सलाम करता हूँ, जो आप sasaram से चल करके इस बड़हरी धरती पर आए, इसके लिए मैं आपका लाख लाख शुक्रगुजार हूँ। देखिए, आज से दो साल पहले 2021 में किसानों ने MSP की कानूनी गारंटी की मांग लेकर के दिल्ली के बॉर्डर पर आए। उस वक्त दिल्ली के शंभू बॉर्डर, टिकरी बॉर्डर, यानी हर बॉर्डर पर सरकार ने किले गाड़ करके, इसके बाद बड़े-बड़े क्या कहते हैं, डिवाइडर लगा करके, इसके बाद रोड को गड्ढा में तब्दील करके किसानों को रोक दिया। किसान फिर भी नहीं माने, अपनी मांग को लेकर के वहां डटे रहे। और सरकार कहती है कि किसानों ने ही रास्ता जाम किया है। अरे किसान तो अपने रास्ते से जा रहे थे, आपने वहां कील गाड़ा, आपने डिवाइडर लगाई, आपने रोड को गड्ढा में तब्दील कर दिया, प्रशासन लगाई, सारा गलतियां तो भारत सरकार की है। जब नरेंद्र मोदी जी मुख्यमंत्री थे और मनमोहन सरकार, मनमोहन जी प्रधानमंत्री थे, तो वही खुद बोले थे मनमोहन जी से कि आप किसानों को MSP की कानूनी गारंटी कर दीजिए। आज वही वादा किसानों का मांग नहीं है। किसान कहता है कि आपने जो वादा किया है उसी वादा को पूरा कर दीजिए।
आपने MSP की कानूनी गारंटी का वादा किए थे, MSP पर खरीदारी की वादा किए थे। जो किसानों के तेईस फसल का MSP है, सारे हिंदुस्तान के सारे किसानों को, छोटा हो या बड़ा हो, सभी का MSP पर खरीदारी हो। आज तो किसान वही मांग कर रहा है, उनकी वादा को पूरा करने के लिए कह रहा है, अपनी मांग तो रोक नहीं रख नहीं रहा है।
और जब प्रधानमंत्री गुजरात के मुख्यमंत्री थे तो वो डिमांड कर रहे थे मनमोहन सिंह से।
जी, वो डिमांड किए थे कि किसानों को MSP की कानूनी गारंटी बना दीजिए, किसान का हालत बहुत बुरा है। अगर किसानों के MSP की कानूनी गारंटी सी टू प्लस पचास पर हो जाएगी तो हम लोगों का देश तरक्की कर जाएगा, किसान भी तरक्की कर जाएगा।
कल का कल का कल का बयान है, अर्जुन मुंडा हैं कृषि मंत्री, और उनका बयान है कि बहुत सारी चीज़ों पर हम बातचीत कर लिया है, लगभग तय माना जा रहा है। आखिर वो इस तरीके का
नहीं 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 नहीं, जो पीयूष गोयल, अर्जुन मुंडा और एक और मंत्री हैं उसमें, और भगवंत ये भगवंत मान भी हैं। तो पीयूष गोयल और अर्जुन मुंडा का मांग है एक तरह से कॉरपोरेट कॉरपोरेट को वहाँ जगा रहे हैं। वो बोल रहे हैं कि आप दाल उगाइए, आप कपास उगाइए, आप मक्का उगाइए, क्योंकि पंजाब का जल स्तर नीचे जा रहा है। अरे जल स्तर तो कंपनियों से जा रहा है, कंपनी जो पानी लेती है किसानों से ज़्यादा उठाती है कंपनी, और वो कहती है किसान किसान के चलते जल स्तर नीचे गिर रहा है। पहला नंबर तो यहाँ भरम भरम फैला रहा है सरकार। वो कहती है कि आप दाल उगाइए, मक्का उगाइए, कि कपास उगाइए। वो भी पाँच साल का करार करती है कि हम पाँच साल ही खरीदेंगे MSP पर, इससे ज़्यादा नहीं खरीदेंगे। तो पाँच साल के बाद फिर किसान रोड पर आएगा, फिर आंदोलन करेगा। और सरकार का तय करना है MSP, हम फसल कैसे खरीदें, उसको ये तय नहीं करना है कि किसान इस जगह पर ये फसल उगाए, इस दिशा में इस फसल फसल उगाए, उत्तर दिशा में ये फसल उगाए, पश्चिम में उगाए। ये किसान जानता है कि हमारे गांव में, हमारे गांव के उत्तर दिशा में किसान के लिए खेती के लिए ज़मीन कैसा है, उबड़ खाबड़ है, समतल है कि गड्ढा है। जहाँ गड्ढा है वो कह रहा है सरकार कि अब दाल उगाइए, तो हमारा खेत जब गड्ढा है, चार महीना पाँच महीना उसमें पानी जमा रहता है, उसमें दाल कैसे उगाएंगे, उड़द कैसे उगाएंगे, मूंग कैसे उगाएंगे। ये चीज़ हमारी है, हमारी खेतों को हम पर छोड़ दो, आप MSP की गारंटी करो। किसान का मांग ये है, अगर हमारी फसल का MSP पर गारंटी हो जाएगी, अच्छा फसल का दाम मिले, मिले, मिलने लगेगा, तो किसान खुद ही अपना फसल बदल लेगा।
एक चीज़ और है डॉक्टर कमलेश जी, लगभग पूरे हिंदुस्तान का अगर आंकड़ा देखा जाए तो लगभग 40 करोड़ किसान हैं, 40 करोड़ किसान हैं। और भारत सरकार को यानी कि एनडीए गठबंधन को मात्र 22 करोड़ वोट, 22 करोड़ इक्यानवे लाख वोट मिले थे, उतने ही में उन्होंने सरकार बना लिया। तो आखिर किसान एकजुट नहीं है क्या?
सरकार अ, सरकार ते वोट किसानों ने वोट तो देवे करता है, लेकिन इसमें सबसे ज़्यादा हमें लगता है अपनी मन मतलब मान्यता है कि सरकार 2019 में एनडीए सरकार हार चुकी थी। अगर ईवीएम नहीं होता तो 2019 में मोदी का सरकार नहीं बनता, हमारा अपना मानना है। अगर आज भी अगर आज भी अगर ईवीएम को हटा दिया जाए तो मोदी की सरकार नहीं बन पाएगी। एन केन प्रकेन करके ये जोड़ तोड़ करके ये ईवीएम में सेटिंग करते हैं। जैसे मान लीजिए अभी हम यहाँ बैठे हैं, आप यहाँ से हमारा सर को हटा कर किसी दूसरे को सर जोड़ दीजिए।